Bollywood की बोल्ड एक्ट्रेस Vidya Balan हमेशा किसी न किसी बात को लेकर सुर्खियों का हिस्सा बनी रहती है और साथ ही अपनी बेबाकी के लिए भी जानी जाती है और अक्सर ये किसी न किसी बात को लेकर खुलासा करती हुई नजर आती हैं। Vidya Balan ने अभी तक बहुत सारी फिल्मों में काम किया है। उनकी कई फिल्में हिट भी रह चुकी हैं, जिसमें से एक फिल्म बेगम जान भी थी, जिसमें उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया था। वहीं Vidya Balan ने साल 2017 में आई फिल्म बेगम जान को लेकर एक बहुत बड़ा राज खोला है, जिसे जानने के बाद आप भी दंग रह जाएंगे। जी हाँ, तो चलिए जानते हैं। उससे पहले अगर आप भी Vidya Balan के फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। फिल्म बेगम जान का वो राज जिसे जानने के बाद आप भी शर्म से पानी पानी हो जाएंगे। बता दें कि Bollywood अभिनेत्रियों का जीवन कुछ इस तरह से होता है कि उन्हें आगे बढ़ने के लिए लगातार कई सारे कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ जाते हैं। इसी बीच उन्हें ऐसे भी लोग मिलते हैं जो उनका गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश करने में लगे रहते हैं और बहुत ही कम अभिनेत्रियां होती हैं जो इस बारे में खुलकर बात कर पाती हैं, जो ये बताती हैं कि उनके साथ ऐसा क्या हुआ है। ऐसा ही कुछ हुआ है Vidya Balan के साथ, जिसका खुलासा उन्होंने खुद तकरीबन दो साल बाद किया है। Vidya Balan ने एक इंटरव्यू में फिल्म के दौरान हुई कुछ ऐसी बातों के बारे में बताया है जिसे जानने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। Vidya Balan का कहना है कि जब उन्हें फिल्म बेगम जान की स्क्रिप्ट उनके हाथों में आई तो पहले वह डर गई थी। ऐसा इसलिए क्योंकि जो स्क्रिप्ट उन्हें दी गई थी उसमें उनका किरदार कुछ ऐसा था जिससे उनकी इज्जत खराब हो सकती थी, क्योंकि उसमें इंटीमेट सीन्स की भरमार थी। ऐसे में उन्होंने सबसे पहले अपने पति सिद्धार्थ राय से सलाह मशवरा करना जरूरी समझा, उसके बाद ही उन्होंने इस फिल्म को साइन किया। लेकिन विद्या का कहना है कि लोग आपका सेट पर भी गलत फ़ायदा उठाने की सोचते हैं, जिसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतनी पड़ती है। दोस्तों, फिल्म बेगम जान में ज़बरदस्ती करने वाला सीन था जिसमें कुछ ऐसा ही हुआ जिस पर Vidya Balan को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया। बता दें कि फिल्म के विलन ने जब उन्हें पकड़ा था तो उन्हें कुछ देर बाद एहसास हुआ कि वे उनका गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है और वो उन्हें बहुत ज़ोर ज़ोर से पकड़ रहा है। इसके अलावा वह उनके निजी अंगों को छूने की भी कोशिश कर रहा था। ये काफ़ी सीरियस सीन था, लेकिन विद्या ने विलन को अलग करने के लिए उसे धक्का तक मार दिया था। ये देखकर डायरेक्टर को भी समझ में आ गया था कि वो Vidya Balan का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है, जिसके बाद डायरेक्टर ने वो सीन कट करने के लिए बोल दिया। बाद में डायरेक्टर ने Vidya Balan को बैठकर आराम करने के लिए कह दिया। विलन का किरदार निभा रहे इस अभिनेता को डायरेक्टर द्वारा फिल्म से बाहर कर दिया गया। तो दोस्तों, Vidya Balan के बयान को लेकर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।